हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे टेंथ स्टैंडर्ड की ज्योग्राफी का चैप्टर फाइव जिसका नाम है natural vegetation and wildlife. Observe the images shown in figure 5.1 and discuss on the basis of the following points. 5.1 में अलग अलग एनिमल्स की, प्लांट्स की फिगर्स दी गई हैं, बर्ड्स, प्लांट और रेप्टाइल्स। उसके बेसिस पे हम कुछ क्वेश्चंस के आंसर देते हैं, पढ़ते हैं कि क्या क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर्स मोस्टली हमें इस चैप्टर के दौरान मिलेंगे। Can you tell the names of the plants trees shown in the image? ये अलग अलग तरह के प्लांट्स और ट्रीज दिखाए गए, इनके नाम बता सकते हैं क्या? Where have you seen these plants before? इनको आपने, इन प्लांट्स को आपने कहाँ देखा है पहले? Name the fauna shown in the image. ये कौन सी फोना यहाँ पे दिखाई गई है? Where have you seen them before? और इन्हें आपने पहले कहाँ देखा है? You might have recognise the species shown above and discussed them. अब तक जो हमने उन पिक्चर में देखा वो उनको आप पहचान भी चुके होंगे और उनके बारे में डिस्कस भी किया होगा आपने। Because there is a similarity between them and many Indian species, क्योंकि उनके बीच में और इंडिया में पाई जाने वाली स्पीशीज़ के बीच में काफ़ी सिमिलैरिटी है। But these species are found in Brazil, लेकिन ये स्पीशीज़ जो हैं ये ब्राज़ील में पाई जाती हैं। Look look for their names now. अब उनके नामों के बारे में ढूंढेंगे बारे में। Now we will study about the variety of flora found in Brazil. अब ब्राज़ील में जो फ्लोरा है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। फ्लोरा मीन्स ये प्लांट्स और ट्रीज और इनके बारे में जो ब्राज़ील में पाए जाते हैं। In figure 5.2 rainfall, flora and fauna of Brazil have been shown in the cross profile along with physiography. 5.2 में जो है ये यहाँ के फ्लोरा फोना और के बारे में दिखाया गया है ग्राफ की फॉर्म में। The changes occurring in the uh, above element uh, while going from south uh, north to south is clearly seen here. जैसे जैसे हम नॉर्थ से साउथ की तरफ जाते जाते हैं इनके बीच में डिफरेंस जो है वो आसानी से देखा जा सकता है। Discuss about these in the class and write a note about it. इनके बारे में क्लास में डिस्कस करें और इनके बारे में पढ़ें। uh, चलो अब हम वेजिटेशन के बारे में पढ़ते हैं ब्राज़ील की। In Brazil rainfall varies due to physiography. यहाँ यहाँ की फिजियोग्राफी के कारण यहाँ पर बारिश में काफ़ी वेरिएशन देखी जाती है। In most parts of equatorial region it rains throughout the year. Equatorial region जो इक्वेटर के आसपास के एरिया है वहाँ पर पूरे साल ही बहुत ज़्यादा बारिश होती है। As one moves away from the equator the number of rainy days as well as amount of rainfall reduces. जैसे जैसे हम इक्वेटर से दूर जाते रहते हैं वहाँ पर आ, साल के कितने दिन बारिश होती है वो और कितनी कितनी बारिश होती है वो दोनों ही कम होते रहते हैं। This affects the life cycle of the vegetation too. इसकी वजह से वहाँ की वेजिटेशन की लाइफ साइकिल पे भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। Evergreen forest are found in the area where it rains throughout the year. काफ़ी घने जंगल वहाँ पर पाए जाते हैं जहाँ पर पूरे साल ही बारिश होती है यहाँ। In the regions where which receive rainfall only during certain seasons the density of vegetation reduces. जहाँ uh, बहुत ही कम बारिश होती है, ये सीजनल बारिश होती है, तो वहाँ पर वेजिटेशन की डेंसिटी जो है उनकी घनत्व काफ़ी कम होता है, काफ़ी कम वेजिटेशन पाई जाता है उस एरिया में। Instead of forest various types of grasses, short shrubs, thorny vegetation etcetera are found. और उन एरियाज़ में uh, घने जंगलों की बजाय uh, घास के मैदान या फिर झाड़ियाँ या फिर कंटीली वेजिटेशन जो है जैसे वो देखी देखने को मिलती हैं। Brazil has the largest number of vegetation species in the world. Brazil में जो है सबसे ज़्यादा वेजिटेशन स्पीशीज़ जो है वो पूरे संसार की पाई जाती हैं। This includes evergreen vegetation जिस uh, जिसमें एवरग्रीन वेजिटेशन भी आता है, सेमी ग्रीन वेजिटेशन भी आता है, एरिड मीन्स पूरा पूरी तरह से बंजर ज़मीन जो है वो भी आती है। One finds trees like pau Brazil, rubber, mahogany, rosewood and a variety of orchids. ये अलग अलग तरह के जो पेड़ पौधे हैं वो पाए जाते हैं ब्राज़ील में। Because of the evergreen forest in the Brazil there is a large amount of oxygen that is released in the environment. इतनी ज़्यादा एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट होने की वजह से ब्राज़ील में यहाँ से काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में ऑक्सीजन जो है वो रिलीज़ की जाती है एनवायरनमेंट में। This helps to reduce the carbon dioxide level, जिसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड लेवल जो है वो काफ़ी कम हो जाता है एनवायरनमेंट में। Therefore these rain forest are rightly called the lung of the world. इसलिए इन रेन फॉरेस्ट को लंग ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाता है। Answer the following questions on the basis of the figure 5.3। 5.3 में जैसे आप देख सकते हैं कि इंडिया का मैप है और यहाँ पर किस तरह की वेजिटेशन है वो शो की गई है। इसके बेस पे कुछ क्वेश्चंस के आंसर देखते हैं। Which forest are found in western snow cap snow capped regions. Western snow capped region जो है ये ऊपर वाला एरिया जो है यहाँ पे कौन से रीजन uh, किस तरह के जंगल पाए जाते हैं। On which coast do you mainly find the coastal vegetation. Coastal vegetation किस कोस्ट में पाया जाता है? यहाँ पर देख सकते हैं कि जो ये वेस्टर्न कोस्ट है इसी में सबसे ज़्यादा वेजिटेशन है as compare to southern coast.
Which type of forest occupy maximum area in the India? India में सबसे ज़्यादा कौन सी तरह के फॉरेस्ट पाए जाते हैं, इसके बारे में चैप्टर में आगे पढ़ेंगे। Where do you find thorny and shrubby vegetation and why? जो कंटीली झाड़ियाँ होती हैं वो ज़्यादातर कहाँ पाई जाती हैं और क्यों? ज़्यादातर ऐसी झाड़ियाँ जो है राजस्थान में पाई जाती हैं क्योंकि यहाँ पे पानी की जो कमी होती है तो ये और ऐसी वेजिटेशन अक्सर पानी की कमी वाले एरिया में ही होती है। Following types of forest are found in India. नीचे कुछ फॉरेस्ट के टाइप दिए गए हैं, वो जो वो जो है मेनली इंडिया में पाए जाते हैं। In regions which receive more than 2000 mm of rainfall on an average along with the abundant sunlight, evergreen forests are found. जहाँ हर साल 2000 mm से ज़्यादा बारिश होती है और बहुत ज़्यादा सनलाइट पड़ती है, उन्हीं एरियाज़ में एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। The leaves of the trees in these forest are broad and green. इनके इन uh, जंगलों में जो पेड़ पाए जाते हैं उनके पत्ते जो हैं काफ़ी डार्क होते हैं और काफ़ी चौड़े भी होते हैं। These these trees have hard wood, heavy and durable. और इन ट्री की जो लकड़ी है वो काफ़ी हार्ड होती है और बहुत ही भारी और बहुत ही ड्यूरेबल होती है, काफ़ी काम काफ़ी कामों में यूज़ की जाती है। जैसे कि इस तरह एग्जांपल है mahogany, rosewood, rubber etcetera. Also there are various types of creepers found here. कई तरह के क्रीपर्स भी uh, मिलते हैं इन इन एरियाज़ में। Highest biodiversity is found in these forest. सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी जो है इन्हीं एरियाज, इन्हीं जंगलों में पाई जाती है। In regions receiving rainfall between thousand M M to two thousand M M in India deciduous forest are found. और जहाँ पर हज़ार से दो हज़ार एम एम बारिश होती है पूरे साल में, वहाँ पे डिसीडियस तरह के जंगल पाए जाते हैं। In dry seasons trees shed their leaves so that water is not lost due to evaporation. जब सूखी के मौसम आते हैं तो यहाँ के पत्तों पत्ते जो हैं वो झड़ जाते हैं ताकि जो मॉइस्चर है वो इवेपोरेट ना हो जाए। जैसे कि टीक हो गया, बैम्बू हो गया, बनियन हो गया, पीपल हो गया। And the trees found in these forest, ये इस, इस तरह के जो ट्रीज़ हैं इन जंगलों में पाए जाते हैं। Regions uh, that receive less than 500 mm of rainfall are and experience dry summers for a long period of uh, time in India. Thorny and shrubby type of vegetation is found. जहाँ पर पूरा साल 500 mm से कम बारिश होती है वहाँ पर और बहुत ज़्यादा सूखी गर्मी पड़ती है, उन एरियाज़ में श्रब टाइप के वेजिटेशन जो है वो झाड़ी और कंटीली टाइप के वेजिटेशन पाई जाती हैं। The leaves are very small in size, for example catechu, acacia, Khejadi and varieties of cactus like aloe vera and are and agave. ये उन तरह के, उनके और पत्ते भी जो है वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं इन इन पेड़ों के, पेड़ झाड़ियों के, और ये उनके कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। In swampy areas, estuaries and lagoons near coastal uh, areas having saline soils and moist climate. Swampy areas में जो है uh, काफ़ी ज़्यादा लगून्स और कोस्टल एरियाज सलीन सॉइल पाई जाती है इन एरियाज़ में। Coastal type of vegetation is found, और इन एरियाज़ में जो है वो कोस्टल टाइप की वेजिटेशन पाई जाती है। They are called the mangroves और सुंदरबंस इन इंडिया। इन्हें मैनग्रोव्स या सुंदरबंस भी कहा जाता है। The wood of these trees is oily, light and durable. इनकी लकड़ी जो है वो काफ़ी ज़्यादा ऑयल ऑयली होती है और हल्की होती है और काफ़ी ड्यूरेबल होती है। अब हम पेज नंबर थर्टी फोर पर चलते हैं। In India Himalayas three types of forest are found coordinating to the altitude. Himalaya में तीन तरह के जंगल पाए जाते हैं, उनके ऑल्टीट्यूड पर डिपेंड uh, करता है ये। In areas located on the highest altitude seasonally flowering trees are found. जो बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर जो है हिमालयाज, वहाँ पे सीजनल फ्लावर जो है वो पाए जाते हैं। In regions with medium altitude coniferous trees like pine, deodar, fir and at foothills mixed forest are found. और जो मिडिल वाला एरिया है वहाँ पर कॉनिफर्स uh, के पेड़ जैसे पाइन हो गया या देवदार हो गया फिर हो गया पाए जाते, और जो कि नीचे की पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर मिक्स टाइप के जंगल जो है वो पाए जाते हैं। This includes both coniferous and deciduous type of forest, जो कि कॉनिफेरस और डिसीडियस की मिक्स होते हैं। Here the proportion of sal trees is higher, और यहाँ पे साल के जो पेड़ हैं उनकी जो तादाद है वो ज़्यादा होती है। अब हम ब्राज़ील की वाइल्ड लाइफ के बारे में पढ़ते हैं। On the basis of figure 5.4 answer the following questions. 5.4 में कुछ क्वेश्चंस दिए गए उनके बेस पे हम पढ़ते हैं। Name the species shown in map. कौन सी स्पीशीज मैप पर शो की गई है? Condor, anaconda, golden lion, tamarin, macaque etcetera, ये उनका नाम है। In which of the in which regions are these animals found, why are these their habitats found in these forest, वो किन एरियाज में पाए जाते हैं और वहीं उसी एरियाज में ज़्यादा क्यों पाए जाते हैं। Classify the forest regions with the with reference to their extent, और जंगल के हिसाब से उनकी रेफरेंस भी हम डिफाइन कर सकते हैं। इन जियोग्राफिकल एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं इसके बारे में। A great diversity in wildlife is found in Brazil than any other country in the world. Brazil में जो है वाइल्ड लाइफ की बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी पाई जाती है किसी भी और देश के मुकाबले। In the swampy areas of the Pantanal huge anacondas are found.
जो स्वैम्पी एरियाज है पेंटानल के, वहाँ पे बहुत बड़े एनाकोंडास पाए जाते हैं। In Brazil guinea pigs, crocodiles, alligators, monkeys, pumas, leopards etcetera are found. अलग अलग तरह के बहुत से एनिमल्स जो हैं वो ब्राज़ील में पाए जाते हैं, जिनमें से कुछ अभी हमने पढ़े। Among the fish varieties mainly sword fish are found in the seas, while pink dolphins are and piranhas are found in the rivers. यहाँ पर मछलियाँ जो है कई तरह की पाई जाती हैं, जब स्वॉर्ड फिश जो है मेनली समुद्र में और पिंक डॉल्फिन्स और पिराना जो है यहाँ की नदियों में पाई जाती हैं। Condors, condors which are huge in size and fly high in the sky. Various types of parrots, macaws and flamingos are, are the major birds found here. जो ये पैरेट्स हो गया, मकाओ हो गया, फ्लेमिंगो हो गया, यहाँ पे जो ज़्यादातर बर्ड इस तरह के पाए जाते हैं। Millions of insects varieties are also found here. कई तरह की आ, दस लाख से कई लाखों तरह की जो आ, आ, कीड़ों की प्रजातियाँ जो है वो भी यहाँ पर पाई जाती हैं। As a result of these varieties the wildlife of Brazil is very rich and diverse. इस वजह से यहाँ की वाइल्ड लाइफ की जो वैरायटी है वो बहुत ज़्यादा ही घनी है और बहुत ज़्यादा अलग अलग बटी हुई है। Degradation of the environment is happening due to the illegal smuggling of wild animals. Wild animal की इलीगल स्मगलिंग की वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिग्रेडेशन देखी जा रही है एनवायरनमेंट में। स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर, यहाँ पर अक्सर जो है कटाई जो है बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर को जला देना या फिर बहुत ज़्यादा कटाई करना, जंगल काटना जो है और पॉल्यूशन जो है बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है। Brazil is facing these problems today. ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो ब्राज़ील अब आजकल फेस कर रहा है। अब हम पेज नंबर थर्टी फाइव पर हैं। Many endemic species are are on the verge of getting extinct because of these issues. In issues की वजह से कई प्रजातियां जो हैं वो अपनी विलुप्त होने के कगार पर आ गई हैं। अब हम इंडियन वाइल्ड लाइफ के बारे में पढ़ेंगे। Show the figure following, uh, animals in outline map of India in figure 5.5 with the help of signs and symbols according to their habitats. Answer the following questions. India यहाँ पर जो है इंडिया का ब्लैंक मैप दिया गया है हमें, यहाँ पर जो ये एनिमल्स दिए गए हैं इनको हमें सिंबल के साथ यहाँ पर रिप्रेजेंट करना है कि ये कहाँ पर पाए जाते हैं उनकी एरियाज़ के हिसाब से और क्वांटिटी के हिसाब से। आइए उनके और फिर कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने हैं और इनके बारे में डिटेल में हम आगे पढ़ते हैं। Correlate geographical conditions and flora and fauna there, कि वहाँ की जियोग्राफिकल कंडीशन कैसी है और वहाँ पर किस तरह के वेजिटेशन जो है वो पाया जाता है या फिर एनिमल्स जो है वो वाइल्ड लाइफ पाई जाती है वहाँ पर। Do you know some other animals too, क्या कुछ और एनिमल्स भी जानते हैं जो इनके अलावा यहाँ पर मेंशन नहीं है इस लिस्ट में जो इंडिया में पाए जाते हैं। Show the habitats of tiger India in India with their names on map. India में कहाँ कहाँ पर टाइगर पाए जाते हैं और उनके नेम के साथ हमें मेंशन करना। Why is their habitat found in these regions, और इनका हैबिटेट जो है उन्हीं एरियाज में क्यों पाया जाता है।
इनके बारे में ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं। India is also a mega diverse country in terms of wildlife. India में भी बहुत ज़्यादा वेरिएशन पाई जाती है वाइल्ड लाइफ की फॉर्म में। There are many species of wildlife in India. बहुत सारी स्पीशीज़ है इंडिया में भी वाइल्ड लाइफ की। Elephants are found in hot and humid forest. हाथी जो है वो बहुत गर्म और ह्यूमिड uh, जंगलों में पाए जाते हैं। One horned rhinoceros are found in swampy and marshy lands of Assam. Assam की मार्शी और स्वैम्पी एरियाज में एक uh, सींग वाले गेंडे जो है वो पाए जाते हैं। While ass and camels are found in the arid lands. सूखे एरियाज में जो है एस और ऊँट जो है वो पाए जाते हैं। Snow leopards and yaks are found in the snow capped regions of Himalayas. Snow leopard और यॉक्स जो है वो हिमालय के बर्फीले एरियाज में पाए जाते हैं। Indian bison deers, bisons, deer, antelopes and monkeys are found in the peninsula region. Antelopes हो गया, डियर्स हो गए, बाइसन हो गए, ये जो है पेनिनसुलर रीजन में पाए जाते हैं। India is the only country in the world where both tigers and lions are found. India एक ऐसी इकलौता देश है पूरे संसार में जहाँ लॉयंस और टाइगर्स दोनों पाए जाते हैं। Rivers, estuaries and coastal areas are homes of many turtles, crocodiles and gavials. बार यहाँ के जो बहुत ज़्यादा नदियाँ हैं और जो कोस्टल एरियाज़ हैं वो कई तरह के कछुए, क्रोकोडाइल और घड़ियालों का घर भी है। The forest and wetlands are the shelters of variety of birds like peacocks, Indian bustard, kingfishers, pheasants and ducks, parakeets, canes and pigeons. ये कुछ पक्षी हैं जो इंडिया में बहुत कॉमनली पाए जाते हैं। All the species make it a land of unique habitat of wildlife. और ये जब अलग-अलग तरह की स्पीशीज़ है ये उनके लिए एक आ, अलग ही तरह का हैबिटेट जो है वो वाइल्ड लाइफ का बन जाती हैं, इंडिया को बना देती हैं। Many species of wildlife are on the verge of extinction from India because of the poaching. लगातार इनका जो शिकार की वजह से और जंगलों की कटाई की वजह से और पॉल्यूशन की वजह से जो है बहुत सी स्पीशीज़ जो है वो अपनी अंत के कगार पर आ गई हैं। Uh, the government of India has set up a number of national parks, wildlife sanctuaries, bird sanctuaries and biosphere reserves for the protection of wildlife and forest in India. India में uh, जंगलों को और इन पेड़ पौधों को और जानवरों को बचाने के लिए गवर्नमेंट ने कई सारे नेशनल पार्क्स या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो हैं या बर्ड सेंचुरीज और बायो स्फीयर रिजर्व जो हैं वो बनाए हुए बनाए हैं।